नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fit Worldhealthcare में। और आज हम जानेंगे लीवर के रोग, पाइल्स, खांसी, मस्तिष्क की कमजोरी और मूत्र रोग जैसी अनेक समस्याओं में फायदेमंद औषधि नील के बारे में। नील का परिचय, औषधीय गुण, उपयोग एवं सावधानियां। इसको अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। नील वही पौधा है जिससे पहले नीला रंग बनाया जाता था। भारत में लगभग सभी प्रांतों में नीले रंग के लिए लोग इसकी खेती करते थे, किंतु आज के समय में कृत्रिम रंग के आने से इसकी खेती कम हो गई है, लेकिन यह ayurveda में औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। चिकित्सा में इसके पत्ते, जड़, बीज तथा इससे प्राप्त नीले रंग का प्रयोग होता है। इसकी तासीर गर्म होती है और ये स्वाद में कड़वा होता है। तो ये हुआ नील का परिचय। चलिए जानते हैं इसके फायदों और उपयोगों के बारे में। लीवर के रोग, पलिया वृद्धि, जलोदर, पाइल्स, मूत्र में जलन, गुर्दे की पथरी, खांसी, श्वास रोग और फेफड़ों के रोगों में इसकी दो ग्राम जड़ या दो ग्राम पत्तों का काढ़ा बनाकर सेवन किया जाता है दिन में एक बार। इसका काढ़ा बनाने के लिए एक व्यक्ति के लिए डेढ़ सौ एम एल पानी लें और उसमें इसकी दो ग्राम जड़ या पत्ते डालकर पानी आधा रहने तक पकाएं। फिर आप इसे छानकर थोड़ा ठंडा करके इसका सेवन कर सकते हैं। पाइल्स, घाव और त्वचा रोग जैसे दांत की स्थिति में इसकी पत्तियों के चूर्ण का लेप बनाकर प्रभावित स्थान पर भी लगा सकते हैं सुबह शाम। तथा विषैले जंतुओं के काटने पर भी यह लेप लाभ करता है, क्योंकि इसमें विष का नाश करने वाले गुण भी पाए जाते हैं। नील के पौधे से जो नीला रंग प्राप्त होता है उसको भी नील ही कहते हैं और इस नील का सेवन मिर्गी की समस्या में किया जाता है। साठ एम जी की मात्रा में दिन में एक बार ताजे पानी के साथ। और जलने पर तथा बालों को लंबा करने के लिए भी भारी रूप से इस नील का इस्तेमाल होता है। मस्तिष्क की कमजोरी के कारण उत्पन्न हुए रोग जैसे नशा, मूर्छा और भ्रम आदि में नील या फिर इसके पत्तों के क्वाथ का सेवन फायदा करता है। अगर आपके आसपास नील का पौधा है तो अच्छा है, वरना ये पंसारी की दुकान और आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाता है। आप वहां से खरीद कर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी पत्तियों का चूर्ण ऑनलाइन भी मिलता है। नील के सेवन के दौरान कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। अधिक मात्रा में इसका सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अत्यधिक मात्रा में नील का सेवन करने से पतले दस्त और सिरदर्द की समस्या हो सकती है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप निश्चिंत होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और ऐसी ही सेहत और ayurveda से जुड़ी जानकारी जानने के लिए Fit Worldhealthcare को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।